हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर दबाएँ।
Jyotish Ratan Kendra चैनल पर हमारे आप सभी प्रिय दर्शक गणों का बहुत बहुत हार्दिक स्वागत और अभिनंदन। प्रिय साथियों, मैं हूं आचार्य पंडित सर्वदानंद शर्मा। मेरी ओर से भी आप सभी को बहुत बहुत प्यार भरा नमस्कार। तो प्रिय साथियों, आज की जो ये चर्चा है ये है मंथली लव राशिफल को लेकर के, और ये है जुलाई 2024 की। जुलाई 2024 में आप जो हमारे मकर लगन राशि के मित्र हैं, यानी कि जिनका कैप्रिकॉर्न असेंडेंट बनता है, उनका जुलाई 2024 में लव लाइफ को लेकर के कैसा जाने वाला है ये महीना, लव लाइफ से रिलेटेड कैसी रिजल्ट्स की प्राप्ति आपको होने जा रही है, इसके ऊपर हम आपसे करेंगे चर्चा। और जैसा कि हमारे जो पुराने व्यूअर्स जो हमारे साथ जुड़े हुए हैं वो बहुत अच्छी तरह से जानते हैं इस बात को कि जब भी हम मंथली लव राशिफल हो या एनुअल लव राशिफल हो उसकी चर्चा करते हैं तो हमारा जो फोकस होता है वो मेनली फाइव पॉइंट्स पर होता है। और ये जो आज हम बता रहे हैं ये उन लोगों के लिए बता रहे हैं जो अभी नए जुड़े हैं हमारे चैनल के साथ या अभी फर्स्ट टाइम देख रहे हैं। तो जो हमारे फाइव पॉइंट्स हैं उसमें जो सिंगल जातक हैं, एक तो उसके विषय में बात करते हैं। सिंगल जातक कौन है? सिंगल जातक वही कहलाते हैं कि जिनके लाइफ में अभी तक कोई प्रेमी आज की डेट में नहीं है, वो सिंगल है या प्रेमिका नहीं है, तो वो सिंगल कहलाएंगे। प्रिय साथियों, ऐसे भी लोग हैं कि जिनका शादी हो जाती है लेकिन दुर्भाग्यवश उनका जो लाइफ पार्टनर है वो उनके जीवन से चला जाता है, चाहे वो कैसे भी जाए, और उसकी संभावना दूर दूर तक भी नहीं होती उनके जीवन में वापस आने की। और दूसरी कहीं किसी के साथ उनका कोई संपर्क भी नहीं होता है, तो ऐसी स्थिति में भी सिंगल ही कहलाए जाते हैं। तो उन सिंगल जातकों की बात करके हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि क्या जुलाई 2024 में ग्रहों की सपोर्ट या उनकी परमिशन मिलेगी आपको, मकर लगन राशि के जो सिंगल जातक हैं, कि आपके जीवन में कोई अच्छा मित्र आपकी पसंद का आप आ जाए और आप उसके साथ अपने जीवन की आने वाले समय के लिए अच्छी प्लानिंग उसके साथ कर सकें, अपना जीवन और बेहतर बना सकें उसके साथ मिलके। तो इस बारे में भी बात करेंगे। पॉइंट नंबर टू रहेगा कि भाई आप अगर लिव इन रिलेशन में हैं या आपका लव अफेयर कहीं चल रहा है तो इस जुलाई 2024 में ये रिलेशनशिप कैसी रहेगी और इसके कैसे रिजल्ट्स आपको मिलेंगे, अच्छे मिलेंगे, फ्रूटफुल मिलेंगे या नेगेटिव रिजल्ट्स मिलेंगे। पॉइंट नंबर थ्री रहेगा कि आप मैरिड हैं, मैरिड कपल्स हैं, तो वैवाहिक जीवन आपका इस महीने कैसा रहेगा जुलाई 2024 में। पॉइंट नंबर फोर कि अगर आप मैरिड भी हैं लेकिन आप ये जानना चाहते हैं, जानने के इच्छुक हैं कि क्या जुलाई 2024 में आपका कहीं एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर का सिलसिला शुरू हो सकता है, तो अगर ऐसी ग्रहों की ओर से संकेत हुए तो ज़रूर बताएंगे। और बहुत लोगों का ये भी मानना कहना होगा कि नहीं, हम तो पहले से ही हमारा कहीं है ऑलरेडी एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर। अब ये जानना चाहेंगे कि july 2024 में ये संबंध कैसे रहने वाले हैं। तो साथियों, इसके ऊपर भी बात करेंगे और अंत में सबसे लास्ट में बात करेंगे कि नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में यदि आप पहुंच गए हैं, आपका अपने उस साथी के साथ किसी प्रकार का कोई संपर्क नहीं है, आज की डेट में कम्युनिकेशन नहीं है, कोई कॉन्वर्सेशन नहीं है, और सोशल मीडिया पर भी आप एक दूसरे को ब्लॉक कर चुके हैं, मतलब कहीं से भी कोई ऐसा रास्ता नहीं है कि जिसके माध्यम से आपके उनके साथ कुछ बातचीत का सिलसिला शुरू हो। तो ऐसी स्थिति में क्या है कि जब ऐसी सिचुएशन क्रिएट हो जाती है तो उस समय तो थोड़ा सा आवेश के रहते हुए, क्रोध के रहते हुए व्यक्ति ज़्यादा सोच विचार नहीं कर पाता है। वो जो कहता है कि जो सोचता है अपने मन में, जो मैंने करा वो ठीक किया, ज़्यादा, क्योंकि उस समय अपसेट होते हैं। लेकिन जैसे जैसे समय निकलता है तो काफ़ी लोगों की जो है वो सोच भी बदल जाती है, काफ़ी लोगों की, और वो ये सोचते हैं कि चलो समय के साथ जो चीज़ें निकल गई निकल गई, अब उसके बारे में क्या सोचना है, अब ये है कि आने वाले समय के बारे में सोचना है, और कोशिश हमारी ये है कि भाई उनके साथ अगर दोबारा से हमारा रीयूनियन हो जाए या हमारी जो रिलेशनशिप है वो रिवाइव हो जाए तो इससे अच्छा कुछ और नहीं हो सकता। तो प्रिय साथियों, क्या इस इस दिशा में भी ग्रह आपको सपोर्ट करेंगे अगर आप ऐसा सोच रहे हैं? तो बिना ग्रहों के सपोर्ट के तो जीवन में कुछ प्राप्ति होती नहीं है। अच्छे बुरे, शुभ अशुभ, पॉजिटिव निगेटिव, जो भी लाइफ में रिजल्ट्स मिलते हैं किसी भी फील्ड से रिलेटेड, वो तभी मिलते हैं जब ग्रहों का जैसा संकेत होता है। तो प्रिय साथियों, अब july 2024 में जैसी ग्रहों की स्थिति रहेगी ट्रांजिट में, उसी आधार पर हम आपसे चर्चा करने जा रहे हैं। सबसे पहले मकर लगन राशि के जो सिंगल जातक हैं उनके विषय में। तो साथियों, मैं बताना चाहूँगा कि देखिए, थोड़ा सा आपके जो विचार हैं इस महीने वो थोड़ा मिक्स विचार रहेंगे। थोड़ा तो एक तरीके से थोड़ा रोमांटिक मूड भी रहेंगे विचार आपके, ऐसा भी नहीं है कि आप बिल्कुल साधु सन्यासी हैं विचारों से। तो विचारों में आपके रोमांस रहेगा, पूरी तरह नहीं रहेगा, समय समय पर बीच बीच में रोमांस भी आपके दिल और दिमाग पर आएगा, छाएगा। लेकिन साथ ही साथ ज्ञान, विज्ञान और कुछ और, जैसे कि मान लीजिए कि भाई अब आप कहीं जा रहे हैं तो किसी धर्म धर्म के स्थान पर अपना जो है वहाँ पर समय आपने दे दिया, धार्मिक चर्चाओं में अपना समय दे दिया, मेडिटेशन में दे दिया, तो इस तरीके का भी विचार आपके कुछ मिक्स विचार रहेंगे। तो इन मिक्स विचारों के रहते हुए एक तारीख से लेके और बारह तारीख तक तो कुछ इसी प्रकार की स्थिति रहेगी, एक जुलाई से बारह जुलाई तक तो। और बारह जुलाई से कुछ हालात बदलेंगे आपके जीवन में। बारह जुलाई से लेकर के और महीने के अंत तक, कहने का भाव यह है कि जिस व्यक्ति को आप पसंद करते हैं, चाहे वो मेल है या फीमेल, तो आप अपनी बात मैं आपसे ये कह रहा हूं यहां पर कि आप जो भी आपके मन में है अपने उस मित्र के प्रति और जो आप एक्सप्रेस करना चाहते हैं उनके सामने अपने मन की बात, अपनी जो भी फीलिंग्स हैं आपकी, जो शेयर करना चाहते हैं, वो आप 12 जुलाई के बाद कर सकते हैं। और अगर आपने 12 जुलाई के बाद अपने उस मित्र के साथ अपने मन की बात शेयर करी तो कोई दुनिया की ताकत नहीं है कि जो आपको एक्सेप्टेंस आपके विचारों को या आपकी फीलिंग्स को उनके द्वारा ना मिले, यानी कि आपके मित्र के द्वारा। जो आप प्रपोज करेंगे उनको, वो प्रपोजल आपका एक्सेप्ट उनके द्वारा कर लिया जाएगा। तो ये तो रहा आप दोनों के बीच की बात। अब आ जाते हैं कि भाई कुछ जो संस्कारी लोग होते हैं ना, वो थोड़ा इन बातों का भी ध्यान रखते हैं कि भाई अब हमारा और आपका तो हो गया, लेकिन अब अपने अपने घर में से भी थोड़ा सा परमिशन ले ली जाए, तो घर की परमिशन भी आपको आसानी से मिल जाएगी। मेरा कहने का भाव ये है, घर की तरफ से भी, घर के लोगों की तरफ से भी, घर के बड़ों की तरफ से भी किसी प्रकार की कोई समस्या आपके लिए नहीं आएगी, विशेष कोई विशेष समस्या इजीली आप चीज़ों को हैंडल कर पाएंगे, मैनेज कर पाएंगे। जहां तक इस बात का प्रश्न है कि शादी विवाह का कोई योग, तो मैं आपसे बताना चाहूँगा कि शादी विवाह का योग तो इस जुलाई 2024 में आप मकर लगन राशि के जातकों के लिए नहीं है, लेकिन हाँ, ये मित्रता आपकी 12 जुलाई के बाद मुझे मजबूत और पक्की होती नजर आती है। ये भी एक बहुत बड़ी बात है कि अभी तक आपके अगर कोई मित्र नहीं था, उसके साथ आपका नहीं बैठ पा रहा था तालमेल, तो ये महीना आपका तालमेल बैठने का है। 12 जुलाई हमने डेट दी है, इसका अगर आप 12 जुलाई के बाद से लाभ लेना चाहते हैं तो आसानी से ले सकते हैं। अब आगे बात करते हैं कि जो लिव इन रिलेशन में है या जो ऐसे लोग हैं कि जिनका लव अफेयर कहीं चल रहा है, तो जिनका लव अफेयर चल रहा है या जो लिव इन रिलेशन में है उनके लिए भी बताना चाहेंगे कि देखिए, जो आप लव मतलब एक तरीके से लव अफेयर है या लिव इन रिलेशन है, ये मैं आपको बता दूं, इस माह के एक तरीके से 12 जुलाई से ही आपके इसमें आप अच्छा एंजॉय कर पाएंगे अपने मित्र के साथ, और आप दोनों के बीच में काफ़ी इंटीमेसी और अंडरस्टैंडिंग मजबूत होगी, बढ़िया होगी। आप भी उनकी एक तरीके से सेंटीमेंट्स को समझने की कोशिश करेंगे और उनकी रेस्पेक्ट भी करेंगे, और आपका जो वो मित्र होगा वो भी कुछ इसी तरह से आपके साथ उसका भी कुछ ऐसा ही एटीट्यूड रहेगा, ऐसा ही बिहेवियर रहेगा।
तो जब दोनों तरफ से एक जैसी फीलिंग्स हों, एक जैसे विचार हों, तो नेचुरली फिर तो व्यक्ति जो है करेगा ही उसको प्रोग्रेस, उसके संबंधों में प्रोग्रेस तो होनी है। तो ये जो है महीना आपके एंजॉय का तो है, और 12 जुलाई से लेके पूरा महीना के एंड तक आप अपने संबंधों का आनंद ले सकते हैं, अपनी मित्रता का एंजॉय आप कर पाएंगे। शादी विवाह का योग नहीं है, इसलिए शादी विवाह की अगर आप कोशिश करेंगे भी तो उसमें सफलता प्राप्त नहीं हो पाएगी। अब बात करेंगे वैवाहिक संबंधों की। शादीशुदा हैं तो वैवाहिक संबंध कैसे रहेंगे? साथियों, मैं बताना चाहूँगा कि 6 जुलाई से लेकर और 19 जुलाई के बीच आपके वैवाहिक संबंधों में काफ़ी उठापटक रहने की संभावना बनती है। 6 जुलाई से 19 जुलाई के बीच में काफ़ी डिस, मतलब डिस्टर्बेंसेस रहेंगे आपके मैरिड लाइफ में, इस बात की काफ़ी संभावना है। 19 जुलाई के बाद से चीज़ें सही होती जाएंगी और ट्रैक पर चीज़ें आती जाएंगी। 19 जुलाई ऑनवर्ड्स, ये आप डेट हम आपको बराबर बता रहे हैं, तो डेट का हिसाब से आप जरूर चीज़ ऐसे ही अनुभव आपको होंगे इसी के अनुसार। 19 तारीख के बाद से चीज़ें सही होंगी और 19 तारीख के बाद से आपका एक तरीके से अपना मन भी थोड़ा खुश होगा चीज़ों को देख करके, क्योंकि जब चीज़ें पॉजिटिव होती हैं, पॉजिटिव रिजल्ट्स आने शुरू होते हैं, तो व्यक्ति का मन भी प्रसन्न होता है। तो कुछ ऐसी ही स्थिति बनने वाली है 19 जुलाई के बाद। साथियों, अब बात करते हैं कि मैरिड तो हैं, लेकिन क्या एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर के भी चांसेस हैं? तो देखिए, आपकी तरफ से तो किसी प्रकार की कोई कमी के संकेत नहीं है। आप तो पूरी तरह इस बात के लिए आ, मकर लगन राशि के जातक तैयार बैठे रहेंगे कि हाँ, अगर कहीं आंखें चार हों तो क्या बुराई है, ठीक है, हम भी एंजॉय करेंगे। लेकिन प्रिय साथियों, बताना चाहूँगा कि आपके ऊपर यानी कि आपके दिल और दिमाग पर काफ़ी अच्छा रोमांस तो बना रहेगा, रोमांटिक मूड में आप बने रहेंगे, इसमें कोई दो राह नहीं है। लेकिन दूसरी ओर थोड़ा सा एक सेल्फ रेस्पेक्ट जो होती है ना, वो भी ज़रूर रहेगी अपने आपके अंदर। और वो किस बात को लेकर के, भाई मैंने इसको कुछ इस तरीके से मैंने इसको मैसेज दिया था या मैंने इसको ये कहा था, तो इसका ये तो फ़र्ज बनता था ना, कम से कम मुझे उसका जवाब तो मुझे मिलना चाहिए था ना, इसने तो जवाब नहीं दिया, तो ये क्या समझता है अपने आप को, या क्या सम... कुछ इस तरीके की फीलिंग्स भी साथ के साथ जरूर आएंगी रोमांस के साथ साथ। तो बात आगे बढ़ेगी नहीं, बस वो चीज़ें सिर्फ आपके दिल और दिमाग में ही रह पाएंगी। अब मैं बात करूंगा उनकी कि जिनका कहते हैं कि पहले से हमारा संबंध चल रहा है, तो हम कुछ उसका एंजॉय कर पाएंगे जुलाई के महीने में। जी हाँ, देखिए, इस बात की संभावना तो बहुत ज़्यादा है कि आप कर पाएंगे, और इसी वजह से आपकी फैमिली मतलब आपकी जो मैरिड लाइफ है वो काफ़ी डिस्टर्ब रहने वाली है। विशेष रूप से 6 जुलाई से मैं बता चुका हूँ 19 जुलाई के बीच में। तो या तो आप अपनी मैरिड लाइफ को संभाल लें या उधर संभाल लें। अगर दोनों को संभालना चाहते हैं तो मुझे नहीं लग पाता कि आप दोनों चीज़ों को एक साथ हैंडल कर पाएंगे।
तो इसलिए मैंने तो आपको जो चीज़ें होने की संभावना है उससे अवगत करा दिया है। अब आगे आपको कैसे मैनेज करना है, कैसे नहीं करना है, ये आप पर डिपेंड करेगा। आगे बात करेंगे प्रिय साथियों अंत में कि जो नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में चल रहे हैं जातक, मैं आपको बता दूं नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन वालों के लिए एक बहुत ही गोल्डन अपॉर्चुनिटी आ रही है इस जुलाई 2024 में। बहुत ही रेयर ऐसे चांसेस होते हैं कि जब ग्रहों की इतने अच्छे संकेत मिलते हैं। प्रिय साथियों, मैं आपसे बताना चाहता हूं कि देखिए, 1 जुलाई से 12 जुलाई तक तो कुछ आपके हाथ नहीं लगने वाला, लेकिन अगर आप ऐसा मान के चल रहे हैं, ऐसा सोच रहे हैं कि भाई मेरी अपने उस मित्र के साथ कुछ संपर्क बने, कुछ एक तरीके से कम्युनिकेशन का जरिया भी बने, हमारे आपस में कन्वर्सेशन भी हो, मिलें, बैठें, मीटिंग्स हों और अपनी बात करें जैसे पहले मिला करते थे, तो ये महीना कुछ इसी ओर बहुत अच्छे ढंग से संकेत दे रहा है ऐसी चीज़ें होने के। और ये 12 जुलाई से लेकर के महीने के अंत तक इस बात के पूरे संकेत हैं। अगर आपने अपने उस मित्र को अप्रोच किया और कायदे से किया, और कायदे से ही करेंगे आप, ग्रहों का संकेत ऐसा ही है, और जब भी अगर आप उनसे मिलने की कोशिश करते हैं तो मैं आपसे बताना चाहूँगा कि आपके मित्र भी आपसे अंदरूनी तौर पे जैसी फीलिंग्स आपकी रहेंगी वैसी उनकी भी रहेंगी। वो भी यही चाहेंगे कि एक बार बातचीत हो, मिलें, बैठें, और ये चीज़ और ये सिलसिला अब आगे लंबे समय तक नहीं चल सकता या इसको नहीं चलाया जा सकता या ये नहीं चलना चाहिए। तो ये बहुत बड़ी बात है। नहीं तो ऐसा ही होता है कि साहब आप कोशिश करिए, किए जा रहे हैं और उधर से कोई रेस्पॉन्स ही नहीं है, और रेस्पॉन्स मिला भी तो वो ऐसा मिला कि नेगेटिव रेस्पॉन्स मिल रहा है, तो जिससे आपका मन दुखी होता है। लेकिन यहाँ पर जो मैं ग्रहों की स्थिति देख पा रहा हूँ उसके आधार पर मैं कह रहा हूँ कि आपके मित्र का भी जैसी सोच आपकी उसको लेकर के रहेगी वैसी उसकी भी रहेगी। तो ये एक बहुत इस बात की काफ़ी संभावना बनती है ग्रहों के आधार पर कि आप दोनों का अगर आप चाहेंगे तो मीटिंग भी होगी, मिलना जुलना भी होगा और चीज़ें आगे जो जाएंगी सही डायरेक्शन में जाएंगी, सही दिशा में आगे चलेंगी चीज़ें। इस बात की बहुत अच्छी संभावना है। तो इसका लाभ लें साथियों। ग्रहों का संकेत मिल रहा है, ग्रहों की इजाज़त मिल रही है, तो आप लीजिए मकर लगन राशि के जातक, नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन वाले जो लोग हैं, और आप अपनी बातों से उनको बहुत अच्छे ढंग से कन्विंस कर पाएंगे और वो कन्विंस हो जाएंगे। तो प्रिय साथियों, ये था आप मकर लगन राशि के जो हमारे मित्र हैं, यानी कि जिनका कैप्रिकॉर्न असेंडेंट बनता है, उनका मंथली love rashifal, मासिक love rashifal july 2024 का। और प्रिय साथियों, अगर ये चर्चा आपको पसंद आई, ये वीडियो आपको पसंद आया तो आप लाइक इसको ज़रूर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलें। अधिक से अधिक मात्रा में वीडियो शेयर करें ताकि दूसरे लोग भी इस जानकारी का लाभ ले सकें।
प्रिय साथियों, मैं आपसे बताना चाहूँगा कि यदि आप चाहते हैं कि आने वाले दिनों में भी जो भी वीडियोस हमारे एस्ट्रोलॉजी के टॉपिक पर बनते हैं वे भी समय रहते आप तक पहुंच पाएँ और आप उन सभी वीडियोस का लाभ ले सकें, तो फिर आप बेल आइकन दबाने में देर बिल्कुल ना करें। जी हाँ, तो साथियों, अब अपने इस कार्यक्रम का हम यहाँ पर करेंगे समापन और अपनी वाणी को भी देंगे विराम और अपने आप सभी प्रिय दर्शक गणों से भी लेंगे इजाज़त। तो इसी के साथ आप सभी का सहृदय बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी।